हेलो फ्रेंड्स, मैं माला, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। जिस चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आती हूँ फेस एंड हेयर से रिलेटेड बहुत सारे DIYs। अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा face serum. फेस धोने से पहले आप इस सीरम से पाँच मिनट तक अपने फेस की मसाज कीजिए। इससे आपके चेहरे की रंगत निखरेगी, आपके चेहरे पे जो extra oil होता है वो भी रिमूव होगा और आपके जो चेहरे पे दाग धब्बे के निशान हैं वो भी कम होंगे। आपका जो चेहरा है बहुत मुलायम हो जाएगा। सर्दियों में लोगों को अपने फेस की ड्राइनेस से बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ये face serum आपके चेहरे पर वो ड्राइनेस होने नहीं देगा अगर आप इसका रेगुलर यूज़ करेंगे तो। आइए शुरू करते हैं कि इस सीरम को मैंने किस तरीके से बनाया है।
सबसे पहले यहाँ पर हम एक बाउल लेंगे और बाउल में हम यहाँ पर चावल का जो मांड होता है वो दो चम्मच लेंगे। चावल का मांड बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सिंपल पानी में जिस तरीके से हम चावलों को बॉईल करते हैं बिना नमक डाले, उस तरीके से हमने यहाँ पर
चावल को बॉईल कर कर लिया है।
उस चावल के पानी को हमने यहाँ पर यूज़ किया है। स्किन के लिए इसके बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं। चावल जो होता है उसमें एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और ये स्किन को बहुत ही ज़्यादा लाइटनिंग और वाइटनिंग बनाता है। इससे चेहरे की जो रंगत है वो भी निखरती है और चेहरे के दाग धब्बे जो होते हैं वो बहुत दूर होते हैं। स्किन पे एक अलग ही शाइन भी बनाता है ये। यहाँ पर दूसरा इंग्रेडिएंट हम हनी का यूज़ करेंगे। हनी जो होता है वो चेहरे पर एक मॉइस्चराइज़र का काम करता है। इससे चेहरे की जो नमी होती है वो बनी रहती है। फेस पर एक क्लींजर का काम करता है। ये पोर्स को हमारे क्लीन करता है। जो हमारे फेस पर रोम छिद्र होते हैं ये उनकी गंदगी को दूर करता है, जिसके रेगुलर यूज़ से हमारे फेस पर पिंपल और एक्ने जैसी समस्याएं खत्म होती हैं। अब यहाँ पर इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर तीसरा इंग्रेडिएंट इसमें डालेंगे aloe vera gel. Aloe vera gel से स्किन पर जो पिंपल्स होते हैं वो पिंपल की समस्याओं को ख़त्म करता है। स्किन के लिए बहुत ही अच्छा एक मॉइस्चराइज़र है। स्किन में नमी को बनाए रखता है। इसका यूज़ अगर हम रेगुलर करते हैं तो इससे जो हमारी स्किन है उसकी रंगत भी निखरती है और एलोवेरा जेल हमारी स्किन को टाइट रखने में भी बहुत हेल्पफुल है। चाहे प्लांट बेस हो चाहे मार्केट बेस हो, कोई भी एलोवेरा जेल आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा जेल का लगातार स्किन पर यूज़ करने से स्किन में एक अलग ही शाइन बनी रहती है। आप कोई भी मेकअप प्रोडक्ट अपनी स्किन पर यूज़ कर रहे हो उससे पहले एलोवेरा जेल को यूज़ कीजिए। फेस पर कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं।
अब यहाँ पर इन सबको हम
बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। थोड़ा सा हाथों में लेकर इस तरीके से आप फेस पर इसे लगाएंगे। अच्छे तरीके से फेस पे लगाने के बाद आप इससे पाँच मिनट अपने फेस की मसाज करेंगे। मसाज आप फेशियल स्टेप्स के साथ करेंगे इस तरीके से। इस तरीके से हमारा जो फेस है, फेस पर एक ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने से हमारे जो फेस का ग्लो है वो भी बढ़ता है। इसका यूज़ अगर आप रेगुलर करेंगे इस तरीके से तो ये आपके फेस पर जो भी दाग धब्बे हैं उनको भी हल्का करेगा। अगर आपके फेस पे पिंपल्स हैं तो ये उनको भी रिमूव करेगा।
पाँच मिनट तक अच्छे से फेस की मसाज करने के बाद हम फेस को नॉर्मल पानी के साथ में धो लेंगे। फेस वॉश करने के बाद देखिए फेस पर कितना अच्छा ग्लो आता है। आप इसे मॉर्निंग और नाइट में अगर फेस वॉश कर रहे हैं तो यूज़ कर सकते हैं। फेस पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
मेरी वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में साथ वाला जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि आगे फ्यूचर में जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस चैनल पे मैं हेयर एंड फेस से रिलेटेड बहुत सारे DIY शेयर करती हूँ। Thank you.